हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज के इस video में मैं शॉर्ट स्लीव की पेपर कटिंग आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। इसमें मैं जो स्लीव की लेंथ है वो फाइव इंच रखने वाली हूँ, तो मैंने वन इंच एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि ये अस्तर वाले ब्लाउज़ की मैं कटिंग कर रही हूँ। अगर आप नॉर्मल ब्लाउज़ की कटिंग करते हैं तो उसमें आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है और नहीं तो एक इंच एक्स्ट्रा। अब यहाँ पे मैं गहराई के लिए मार्क करूँगी तो मेरा जो चेस्ट साइज़ है वो 38 है, उसके लिए मैं उसका टेंथ भाग लूँगी, यानी कि दसवां हिस्सा हमें लेना है तो 3.8 हो जाएगा। तो यहाँ पे 3.8 पर मैंने एक मार्क लगाया और अब मैं इसकी सीधी लाइन खींच लूँगी। चेस्ट हमारा है 38 इंच, उसका चौथा भाग हम लेंगे तो होगा साढ़े नौ इंच। साढ़े नौ इंच में से हम एक इंच माइनस करेंगे तो हो जाएगा साढ़े आठ इंच। तो अब हमें साढ़े आठ इंच पर एक निशान लगाना है। तो ये निशान हम तिरछे में इस तरह से लगाएंगे। पहले हम सिलाई के लिए ऊपर मार्जिन ले लेंगे लगभग हाफ इंच और यहाँ से तिरछा टेप को रखना है इस लाइन पर, और जहाँ पर भी साढ़े आठ इंच आएगा वहाँ पर एक निशान हमें लगा लेना है। तो ये अगर प्लस साइज़ है, अगर जैसे 36 है, 38 है या 40 इंच है तो आपको इसी तरीके से निशान लगाने होंगे। अब हम स्केल की मदद से देखिए इस तरह से तिरछी एक लाइन खींच लेंगे। लाइन खींचने के बाद में हम आर्म होल का शेप जो होता है, जो कर्व हमें देना होता है वो हम देंगे। तो यहाँ से मैं एक इंच ले रही हूँ, एक इंच पर एक छोटा सा मार्क मैं लगाऊंगी और जो ये तिरछी लाइन मैंने ली है इसका हाफ हमें लेना है, यानी इसका जो बीच वाला पॉइंट होगा वहाँ पर हमें एक निशान बना लेना है। तो यहाँ पर मैं बीच में एक पॉइंट लगा लूँगी, टेप को मैं इस तरह से डबल करूँगी तो मेरा बीच का पॉइंट आ जाएगा। यहाँ पर मैंने निशान लगा लिया है। इस निशान को मैं थोड़ा सा और ऊंचा कर लूँगी ऊपर की तरफ में, ताकि मैं जो बैक आर्म होल का कर्व है वो अच्छे से दे पाऊँ। तो मैं यहाँ से जहाँ पर मैंने एक इंच पर निशान लगाया था वहाँ से हमें जो है कर्व स्टार्ट करना है और इस तरीके से देखिए यहाँ पर मुझे शेप लगा लेना है। तो ये बैक आर्म होल का शेप हो गया है। बैक आर्म होल के शेप के बाद में फ्रंट आर्म होल भी हम एक इंच वाले निशान से ही कर्व देंगे। तो यहाँ पर कर्व देके जो मिड पॉइंट हमने लिया है वहाँ से हमें नीचे ले जाकर इस तरह से गहरा करना है। अब आपको आर्म्स की जो गोलाई है उसे नाप लेना है। मेरे इसमें साढ़े ग्यारह इंच है, उसका हाफ आपको लेना है। तो मैंने इस तरह से टेप को डबल किया है ताकि मैं इसका हाफ ले सकूं और यहाँ पर मैं एक निशान लगा लूँगी और मार्जिन मैं लेती हूँ डेढ़ इंच, तो एक निशान मैं डेढ़ इंच पर लगा लूँगी और यहाँ पर भी डेढ़ इंच पर एक निशान लगा लूँगी। अब इसके बाद इन निशानों को हमें मिला लेना है। इन निशानों को मिलाने के बाद में हम इसकी कटिंग करेंगे और इस Paper Cutting को आप कभी भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने 38 चेस्ट साइज़ के लिए किया है वैसे ही आप 36 के लिए या 40 के लिए या 42 के लिए कर सकते हैं।
तो मैं अब इसकी कटिंग कर लूँगी। पहले मैं बैक आर्म होल से कटिंग करना स्टार्ट करूँगी। ये पेपर जो है वो फोल्डेड रहता है, तो हम फिर एक ही साइड में इसके फ्रंट आर्म होल की कटिंग करेंगे, क्योंकि फ्रंट आर्म होल में थोड़ा ज़्यादा गहरा होता है।
अब मैंने इसकी कटिंग कर ली है।
इसके बाद में मैं फ्रंट आर्म होल की कटिंग करूँगी। तो हम इसे क्या करेंगे, पेपर को खोल लेंगे पहले, और ओपन करने के बाद में सिर्फ एक पार्ट से ही हम फ्रंट आर्म होल की कटिंग करेंगे। तो इस तरीके से देखिए आपको ओपन कर लेना है पेपर को, और उसके बाद में यहाँ से हमें जो गहराई का निशान हमने लगाया था फ्रंट आर्म होल के लिए, वहाँ से हमें कटिंग कर लेना है। तो इसके बाद में देखिए हमारी ये जो कटिंग है पूरी हो चुकी है और हमारी Sleeve जो है ये रेडी है। तो कैसा लगा है वीडियो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आया है तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.